Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं किरण और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये नई वीडियो फिर से आप लोगों के लिए लेकर के आई हूं। उम्मीद है आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा और अच्छा लगेगा तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसको क्लिक करें और साथ में सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को आने वाली हर वीडियो को देखने के लिए सबसे पहले। तो वीडियो शुरू करते हैं, लेट गेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स, आज आप लोग की रिक्वेस्ट पे एक वीडियो लेकर के आई हूँ, एक रेसिपी लेकर के आई हूँ जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। दोस्तों, अक्सर सिम की सब्जी जो है बहुत लोग को पसंद नहीं आती है, लेकिन आज मैं जिस तरीके से बताने जा रही हूँ आपको 110% बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। आप इसको आसानी से अपने घर पे ट्राई कर सकते हो। दोस्तों, मेरी एक फ्रेंड ने भी बोला था इस वाली सब्जी का रेसिपी बनाने के लिए और एक दो सब्सक्राइबर ने भी कमेंट्स किया था, तो उन लोग के रिक्वेस्ट पे ही आज मैंने ये वीडियो लेकर के आई हूँ, सिम और आलू की बहुत ही लजीज ड्राई सूखी सब्जी। तो शुरू करते हैं वीडियो। तो ये देखिए, ये सीम है। इस तरह का सीम अक्सर आप मार्केट में देखते होंगे, लेकिन क्या होता है बहुत लोगों को इसको बनाने नहीं आता है। तो सबसे पहले इसको आप बनाना सीखें कि कैसे बनता है। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, मार्केट से लेके आते हैं और बस धो करके इसको काट देते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान देने वाली बात होती है कि बिल्कुल भी काटना नहीं है। पहले इस तरह से आपको छीलना है, बीच से फाड़ना है, स्प्लिट करना है, क्योंकि बिना फाड़े हुए अगर आप काटोगे तो इसके अंदर बहुत सारे कीड़े निकलते हैं। इस तरह का आप देखिए, जैसे मैंने अभी आपको फाड़ के दिखाया है, ये एक बीज देख सकते हैं जिसके ऊपर एक कीड़ी लगी हुई है। तो इसी तरह का मैंने फाड़, सब फाड़ फाड़ के निकाला है तो बहुत सारी कीड़ी निकलती है। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि जब भी सीम की सब्जी बनाने के लिए जाओ तो इस तरह से बीज सर से फाड़ करके आप ज़रूर चेक करो और जिसमें भी कीड़े वगैरह होते हैं उसको फेंक दो, या फिर हल्का है तो इस तरह से तोड़ करके आप अच्छे वाले रख लो और जो ख़राब है उसको फेंक दो। इस तरह से ज़रूर बनाएं आप सारे सीम की सब्जी, नहीं तो बहुत सारे कीड़ी होती है। बिल्कुल भी काट करके डायरेक्ट ना बनाएं। बिल्कुल ये 110% टिप्स दे रही हूँ आपको कि बिल्कुल भी ऐसे सीम की सब्जी ना बनाएं। कितनी भी ताज़ी सीम हो उसमें कीड़ी होती ही होती है। तो अच्छे से इसको जब मैं बता रही हूँ उस तरह से फाड़ फाड़ के बीच से देख ले और जो अच्छे है उसका ही फिर इस तरह से फाड़ करके बनाएं। तो इस तरह से देखिए, मैंने लगभग जो भी अच्छे वाले थे सबको मैंने निकाल लिया इस तरह से, और जो ख़राब कीड़े वाले थे उसको हमने हटा दिया है। तो सारे को मैंने इस तरह से फाड़ लिया। थोड़ा सा मेहनत लगता है बट यकीन मानिए सब्जी बहुत टेस्टी लगती है। तो सिम तो मैंने रेडी कर लिया है, अब लेते हैं आलू। तो यहाँ पे मैंने आलू लिया है 4 से 5, आप जितने भी क्वांटिटी है उस हिसाब से ले सकते हैं। और इस तरह से आलू को काटना है छोटे-छोटे टुकड़ों में। सिम मैंने यहाँ पे लिया हुआ था लगभग आधा किलो के आसपास। आधा किलो सिम को काफ़ी अच्छे से मैंने दिखाया आपको, उस तरह से मैंने फाड़ करके चेक कर लिया और उसी तरह से आलू को भी काट करके धो करके रख लिया है।
अब नेक्स्ट स्टेप में हम कुछ मसालों को ड्राई रोस्ट करेंगे, जो कि मैंने बहुत सारे वीडियोस में यूज़ किया हुआ ये मसाले। यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा सब्ज़ी के स्वाद को बढ़ा देता है। तो यहाँ पे मैंने मसाले जो ड्राई रोस्ट कर रही हूँ वो मैंने लिया है धनिया, साबुत धनिया लिया है एक से डेढ़ चम्मच। उसके बाद लिया है थोड़ा सा मैंने ब्लैक पेपर, काले मिर्च, जीरा और उसके बाद ये सौंफ लिया है और उसके बाद लिया है जिसको बोलते कसूरी मेथी का जो ग्रीन वाला पत्ता होता है ड्राई वो, और लाल मिर्च। तो क्वांटिटी जो है आप अपने हिसाब से रखिए, क्योंकि ये मसाले जैसे आप बाद में स्टोर करके भी रख सकते हैं किसी भी भुजिया सब्जी में यूज़ करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने एक एक डेढ़ डेढ़ चम्मच लिया है, जो कि ज़्यादा मसाले हो जाते हैं तो मैं इसको स्टोर करके भी रख लेती हूँ। तो आप भी इसी तरह से मसाले को भून करके रखिए और ये यकीन मानिए दोस्तों, ये मसाला जो है सब्जी का स्वाद इतना ज़्यादा बढ़ा देता है कि पूछिए मत। तो काफ़ी अच्छे से इसको ड्राई रोस्ट करेंगे लगभग दो से तीन मिनट तक और फिर इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे थोड़ा ठंडा करके। दरदरा ग्राइंड करना है, ज़्यादा बिल्कुल भी बारीक ना ग्राइंड करें। ग्राइंड हो चुका है, आप देख सकते हैं। ये देखिए कलर जो है इसका और भी अच्छा आता है सब्जी में, स्वाद तो मत पूछिए बहुत अच्छा आता है। तो सेम कढ़ाई में अब हम यूज़ करेंगे, सेम कढ़ाई में हम डालेंगे यहाँ पे सरसों का तेल। सरसों का तेल मैं यूज़ कर रही हूँ क्योंकि हम सरसों का तेल खाते हैं तो अच्छा लगता है। तो यहाँ पे सीम को काफ़ी अच्छे से फ्राई करना होता है, तो तेल आप ज़्यादा क्वांटिटी में रखें, सात आठ चम्मच रख सकते हैं। यहाँ पे आप जो भी कुकिंग ऑयल, जो भी तेल खाते हैं वो यूज़ करें। मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है। तो तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे हम तड़का डालेंगे। तड़का के लिए आप जो है राई, जो ब्लैक वाली राई होती है, काली सरसों, वो डालें और एक दो लाल मिर्च साबुत डाल सकते हैं। तो जैसे ये पक जाएगा उसके बाद हमने सीम को काफ़ी अच्छे से धो लिया था, धोने के बाद इसमें हम डाल देंगे। और सीम को काफ़ी अच्छे से डालने के बाद काफ़ी अच्छे से इसको फ्राई करना है, लगभग अच्छे से कलर जब तक इसका चेंज ना हो जाए, लगभग गोल्डन ना हो जाए, तब तक इसको अच्छे से भूनना है, तभी स्वाद काफ़ी अच्छा आता है। और जो मैंने मसाले बताए हैं दोस्तों, वो मसाले ज़रूर आप अपने घर पे बना करके रखो। और बहुत सारी सब्जियों में मैंने डाला है, स्वाद को बढ़ा देता है, यकीन मानिए आप। तो काफ़ी अच्छे से हमारा सीम फ्राई हो गया, तो थोड़ा आलू भी साथ में हम फ्राई कर लेते हैं। आलू डालने के बाद अच्छे से फ्राई कर लेते हैं लगभग दो से तीन मिनट तक, तो तीन मिनट तक आलू का भी हल्का कलर चेंज हो जाएगा। तो फिर इसमें हम मसाले डालेंगे। तो काफ़ी अच्छे से आलू फ्राई हो चुका है, आप देखिए। इसमें अपने मसाले ऐड करते हैं। मसाले के रूप में हम सबसे पहले यहाँ हल्दी पाउडर लेंगे। तो हल्दी पाउडर एक चम्मच जितना भी आप कलर रखते हैं उतना रखें, एक डेढ़ चम्मच डाल दें सब्जी के अकॉर्डिंगली। फिर यहाँ पे मैं थोड़ा यूज़ कर रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच। और उसके बाद जो मैंने अभी मसाले पीसे हैं उस मसाले को हम डाल दे रही हूँ। जितने भी मैंने ड्राई रोस्ट किया हुआ मसाला था वो पीसा है, वो डाल देती हूँ।
कसूरी मेथी से स्वाद तो और बढ़ ही जाता है, तो वो डाल दिया मैंने। और बस इतना ही मसाला हमें ऐड करना है। ऑलरेडी हमने लाल मिर्च पाउडर लिया था भुना हुआ, तो स्वाद तो और ऐसे ही बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो सारे मसाले डाल करके काफ़ी अच्छे से भूनना है और नमक स्वाद के हिसाब से रख दें। यहाँ पे अदरक और लहसुन का पेस्ट मैंने बनाया हुआ है। अदरक और लहसुन को काफ़ी अच्छे से क्रश कर लिया है। तो तीन चार पाँच लहसुन जितना भी आप खाते हैं अदरक लहसुन को कूट करके डाल दे और फिर अच्छे से भून ले। स्वाद के हिसाब से मैंने नमक नहीं मिलाया है तो नमक भी डाल दे अपने स्वाद के हिसाब से। और इसमें एक और इंग्रेडिएंट्स, एक और सामग्री पड़ती है जिसकी वजह से और भी स्वाद बढ़ जाता है, वो सामग्री है टमाटर। तो टमाटर आप sim aloo ki sabzi में ज़रूर से ज़रूर एक या दो तीन आप ज़्यादा से ज़्यादा ऐड करिएगा तो और भी ज़्यादा टेस्ट बढ़ा देगा। तो टमाटर मैं यहाँ दो लेकर के काट करके डाली हूँ। तो टमाटर डाला है, टमाटर में पानी होता है तो ऑलरेडी हमें यहाँ पे पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो टमाटर डालने से ऑलरेडी हमारा आलू जो है काफ़ी अच्छे से पक जाएगा। तो सारे मसाले ऑलरेडी भुने हुए ही थे और भुन चुका है। तो इसको हम ढक करके चार से पाँच मिनट तक आसानी से ढक करके पकाएं, जब तक कि आपका आलू बहुत ही अच्छे से पक नहीं जाता है। तो चेक करते हुए दो तीन बार आप चेक करिए, आलू एक दो बार में ही पक जाएगा। तो देख सकते हैं कलर वाइज sim aloo ki sabzi बहुत ही लजीज दिख रही है, स्वादिष्ट दिख रही है। तो आलू तो मेरा पक चुका है, मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। ये देखिए, हल्का सा भी प्रेस करने पे इसमें काफ़ी अच्छे से दब जा रहा है, मतलब आलू पक चुका है। अगर आपके आलू नहीं पकते हैं तो एक दो बार और ढक करके पकाइएगा तो काफ़ी अच्छे से पक जाएगा। तो बस सिंपली आलू और सिम की लजीज ड्राई सूखी सब्जी बन के रेडी है। आप इसको आसानी से रोटी के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं, चावल दाल के साथ खा सकते हैं। यकीन मानिए दोस्तों, मैंने जो मसाला इसमें ऐड किया है वो एकदम यूनिक मसाला है और स्वाद को इतना ज़्यादा बढ़ा देता है कि सब्जी उंगलियां चाटने को मन करता है, इतना अच्छा सब्जी बनता है। तो आप भी ज़रूर ये सब्जी अपने घर पे ट्राई करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि कैसा रहा। और आने वाली वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, लाइक का बटन प्रेस करें। तो मिलती हूँ फिर से आपसे एक नई वीडियो में, तब तक अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। Take care, bye bye, thanks for watching.